STOCK TRADING 360 में आपका फिर से स्वागत करता हूँ Cressanda Solutions लिमिटेड स्टॉक के साथ। मल्टीबैगर स्टॉक है, मैंने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स इस स्टॉक से गेन किए हैं। आ, कुछ महीने पहले जब ये फिफ्टी वन पर था, वहीं जहाँ से करेक्ट हुआ था, मैंने वहीं पर इस स्टॉक पर एग्जिट किया था। काफ़ी अच्छा स्टॉक है Cressanda Solutions. और बात करते हैं कि आईटी कंपनी है, अभी हाल ही में इसने एक, एक अभी जिस जो नेक्स्ट जो अभी रिसेंट में जो कंपनी थी, साउथ अफ्रीकन कंपनी थी, उसके बारे में उसका नाम मुझे एग्जैक्ट अभी याद नहीं है गाइज। एंड बाकी इन्होंने अभी हाल ही में उसका एक्विजिशन किया था। एंड बात करते हैं अभी इसके पिछले दो तीन महीने पहले लुसीडा टेक्नोलॉजीज़ का इन्होंने एक एक्विजिशन किया था, जो बेंगलुरु बेस्ड कंपनी है। तो लुसीडा टेक्नोलॉजीज़ जो है वो mobile based services and user interface में डील करती है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी कंपनी डील करती है। Cressanda Solutions की कुछ बातें हैं मैं आपको पॉजिटिव बताना चाहूँगा गाइस। इनकी जो वेबसाइट थी ना वो पहले प्रॉपर एक्सेस भी नहीं कर पा रहे थे हम लोग। मैं जैसे मैंने कई बार ट्राई किया है, अपना ऑफिस में ट्राई किया है मैंने, इसकी Cressanda Solutions की कोई प्रॉपर वेबसाइट नहीं थी। एंड uh, बाकी अभी जैसे कि इन्होंने हाल ही में जैसे एक्विजिशंस किए हैं और लुसीडा टेक्नोलॉजीज़ का भी मैंने जो जिन जिस कंपनी का इन्होंने एक्विजिशन किया था उसकी मैंने एक बैलेंस शीट देखी थी, जो कंपनी ने ही उस अपने जो डॉक्यूमेंट जो इन्होंने बीएसई पर अपलोड किया था उसी में इन्होंने लुसीडा टेक्नोलॉजीज़ के बिजनेस और उसके प्रॉफिट के बारे में मेंशन किया था। तो वहीं से मुझे एक आइडिया मिल गया था कि ये काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है आने वाले टाइम में। तो एक छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है, तेरह सौ सत्तासी करोड़ का मार्केट कैप है जिस स्टॉक का, कंपनी का। करंट प्राइस की बात करें अभी चौंतीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, बावन वीक हाई इसका इक्यावन रुपये है और जो बावन वीक लो है वो इसका एक रुपया उनहत्तर पैसे का है। तो मल्टी बैगर स्टॉक रहा है ये। बुक वैल्यू की बात करें गाइस तो अभी शायद ये अपडेटेड नहीं है, बट एट्टी वन पैसा दिखा रही है, जो काफ़ी आई थिंक चार से छः महीने पहले भी ये एट्टी वन पैसा ही दिखा रहा था। स्टॉक का पी आप देखेंगे जो बहुत डरावनी डरावना सा फिगर लगेगा, बट छोटी सी स्टॉक है, छोटी सी कंपनी है, तो यहाँ पर पी मैं पी पर मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूँगा guys, to be very honest. अगर आप किसी से पूछेंगे तो वो बोलेंगे कि हाँ भाई ये ओवर वैल्यूड स्टॉक है, कभी भी क्रैश हो सकता है, ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, बट फ्यूचरिस्टिक स्टॉक है तो अभी आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकता है। आप अगर चौंतीस रुपये पे ट्रेड करता है तो आप इसके हज़ार पाँच हज़ार शेयर्स लेके रख सकते हैं। एंड कंपनी पर अगर आप देखेंगे, कंपनी पर एक भी पैसे का डेट नहीं है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव बात है गाइस। तो ये मुझे सबसे बेहतरीन चीज़ लगी इसकी। एंड रिटर्न्स की बात करें तो देखो तीन सौ बासठ परसेंट का रिटर्न दिया है छः महीने के अंदर, वही तीन महीने की बात करूँ तो छः दशमलव सात पाँच परसेंट का रिटर्न दिया है। तो काफ़ी अच्छे स्टॉक ने रिटर्न दिया है। फिफ्टी वन से करेक्ट हो, करेक्ट होकर अभी आप देखेंगे फिफ्टी डी एम ए पर इसने सपोर्ट लिया है और फिफ्टी डी एम ए पर काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट कर रहा है। तो अभी भी फिफ्टी डी एम ए पर सपोर्ट पर है और जो स्टॉक है वो स्टॉक आपको काफ़ी अच्छे लेवल में मिल रहा है, मिल रहा है। जो सेल्स की मैं बात करूँ, जो अभी रिजल्ट्स इन्होंने पेश किए हैं गाइस, वो आप देखेंगे कि अट्ठारह करोड़ की सेल्स हुई है कंपनी की। मार्च में इनकी चार लाख की थी और पिछले साल जून में आप देखेंगे मात्र दो, दो लाख की सेल्स थी। तो दो लाख की सेल्स से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी को एक बहुत बम्पर प्रॉफिट हुआ है, अट्ठारह करोड़ का प्रॉफिट। गाइस कोई छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं होता, बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है।
ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूँ जो निगेटिव में थी वो अभी पॉजिटिव में हो चुकी है गाइस, ठीक है। तो एक बहुत अच्छा साइन है। अगर मैं बात करूँ आप इसके नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट जो पाँच लाख का था कंपनी का जो नेट प्रॉफिट, वो अभी बढ़कर बहत्तर लाख रुपए का हो चुका है, बहत्तर लाख का हो चुका है। तो कहाँ पाँच लाख और कहाँ बहत्तर लाख, तो ऑलमोस्ट पंद्रह गुना कंपनी ने प्रॉफिट किया है। और यहाँ पर देखिए आप मार्च क्वार्टर से भी अगर कंपेयर करेंगे गाइस, तो यहाँ पर भी आ, चार गुना ऑलमोस्ट इन्होंने यहाँ पर साढ़े तीन से चार गुना परसेंट इन्होंने ग्रोथ दिखाई है अपने नेट प्रॉफिट में। बहुत अच्छा स्टॉक तो नहीं बोलूँगा क्योंकि बुक वैल्यू जो बुक वैल्यू जो है ना गाइस इसकी, वो मात्र इक्यासी पैसे यहाँ पे दिखा रहा है। और पीई की बात करूँ तो स्टॉक का पीई कंपैरिजन में आप देखेंगे तो स्टॉक का पीई जो है इंडस्ट्री पीई है उनतीस का, और स्टॉक का पी जो है वो बहत्तर सौ निन्यानवे का दिखा रहा है गाइस। तो ये यहाँ पर आप देखेंगे ना, ये थोड़ा सा नेगेटिव है, बट अभी शॉर्ट टर्म में आप, आपको अच्छे खासे प्रॉफिट दे सकता है। आपको इसमें बीस से पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट आप मान के चलिए आपको ईजिली आपको कल से दिखा सकता है स्टॉक। और मैं आपको इसके नेगेटिव चीज़ बताता हूँ गाइस, स्टॉक में हालांकि आप बीस से पच्चीस परसेंट के गेन के साथ आप इस स्टॉक में इस स्टॉक से एग्जिट कर सकते हैं। अगर आपका लॉन्ग टर्म का नज़रिया हो तो कुछ पता नहीं होता, टाइम ऐसी चीज़ है गाइस कि कोयले को कोयले को भी हीरा बना देती है। तो अभी अभी अट्ठारह करोड़ का प्रॉफिट दे रहा है, तो कोई तुक्का नहीं बोलूँगा क्योंकि कंपनी ने दो एक्विजिशन किए हैं, तो आने वाले टाइम में बीस करोड़, पच्चीस करोड़, पचास करोड़ और सौ करोड़ इस तरह के प्रॉफिट भी कंपनी दे सकती है। तो फ्यूचरिस्टिक कंपनी है, हज़ार से पाँच हज़ार शेयर्स आप इसका लेके भूल सकते हैं एंड कोई बड़ी बात नहीं है। बट लॉन्ग टर्म का आप अपना नज़रिया रखिए कि अगर कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है तो आपको अच्छा रिटर्न दे भी सकती है। तो आप देखेंगे कि कंपनी के पास बोरोइंग बिल्कुल भी नहीं है। और अगर मैं बात करूँ इसके शेयर होल्डिंग की, तो अब गाइज़ ये थोड़ा सा बहुत ज़्यादा निगेटिव है, बट आप देखेंगे पॉइंट ज़ीरो थ्री से थर्टी पॉइंट वन टू से, और इन्होंने मार्च में कुछ अपनी स्टेक सेल की है। और आप देखेंगे कि इन्होंने जून क्वार्टर में भी अच्छी खासी आ, अपनी जो होल्डिंग है वो डिक्रीज़ की है। तो मैं यहाँ पे मान सकता हूँ कि गाइस प्रमोटर्स ने क्या किया है कि प्रमोटर्स ने जो दो कंपनियों की जो एक्विजिशन किए हैं और काफ़ी अच्छी कंपनीज हैं वो, तो इसलिए इन्होंने अपने जो स्टेक है उसको डिक्रीज़ किया है। एक नेगेटिव साइन भी जाता है निवेशकों के बीच में कि प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी काफ़ी ज़्यादा कम की है, तो maybe they are not confident, कि कॉन्फिडेंट नहीं है प्रमोटर्स कंपनी को लेकर। बट कंपनी ने हाल ही में एक्विजिशन किए हैं तो वो इसलिए अपनी होल्डिंग इन्होंने डिक्रीज़ की है, जो बाद में कुछ भी हो सकता है। तो अभी आप देखेंगे कि डी I I की होल्डिंग है इस स्टॉक में डिक्रीज़ हुई है हालाँकि। एंड पब्लिक की होल्डिंग निन्यानवे दशमलव नौ शून्य है, जो कि ऑलमोस्ट सारे के सारे जो होल्डिंग है वो पब्लिक की ही है। बट फ्यूचरिस्टिक स्टॉक है तो आप इसमें बीस पच्चीस परसेंट का शॉर्ट टर्म का अगर नज़रिया है तो आप में बीस पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट लेके आप इससे एग्जिट कर सकते हैं। और बाकी लॉन्ग टर्म का नज़रिया है तो क्योंकि गाइस बहुत छोटा सा स्टॉक है, हज़ार पाँच हज़ार आप इसके शेयर्स लेके भूल सकते हैं और लॉन्ग टर्म के नज़रिए आप इसमें रखिए। हो सकता है कि आपको एक अच्छा रिटर्न दे दें आने वाले टाइम में, जैसा कि अभी क्यू वन के रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं तो हो सकता है कि आने वाले कुछ क्वार्टर्स में भी ये अच्छा परफॉर्म करे, क्योंकि काफ़ी दो, जैसे दो कंपनी के एक्विजिशन किए हैं, कंपनी खुद भी वर्क कर रही है आईटी कंपनीज आईटी सर्विसेज में, तो अच्छा रिटर्न दे सकती है स्टॉक। एंड शॉर्ट टर्म का नजरिया हो तो गाइस अब अपने इसको कल को ट्यूसडे के दिन बाय कर सकते हैं और बीस से पच्चीस तीस परसेंट तक का प्रॉफिट लेके आप इस स्टॉक से एग्जिट कर सकते हैं। तो मेरे एंड से बाय कॉल है, क्योंकि रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं, तो अभी दो, दो चार या दस दिन तक इसमें तेज़ी बनी रहेगी। एंड बाकी फंडामेंटल्स कुछ खास नहीं है, बट आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। कुछ शेयर्स आप इस स्टॉक, इसी स्टॉक के आप इसके ले सकते हैं guys. And also consult with the financial advisor. So all the best and thank you so much for watching my channel. Thanks.